मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 2 अक्टूबर 2020 का दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 2 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है प्रती पदा नक्षत्र है रेबती पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सुक्र बार आज के दिन सुर्य उदय का समय है 6 बज के 14 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6 बज के 5 मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 11 घंटे 50 मिनट 35 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बज के 46 मिनट एम से 12 बज के 34 मिनट पी एम तक असुभ काल सुरू होता है 8 बज के 36 मिनट एम से 9 बज के 24 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 10 बज के 41 मिनट एम से 12 बज के 10 मिनट पी एम तक दिसासूल है पस्चिम दिसा की ओर इस बेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वेडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके कामकाज आपके काड़े अच्छत्र के बारे में दोस्तों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका समय सामानने से थोरा सा नीचे है दोस्तों आज से पहले अगर आपके कामकाज में आपके काड़े अच्छत्र में आपका कोई महत्वपुर्ण काम किसी भी कारन से पूरा नहीं हुआ था अधूरा था तो आज के दिन अपने अधूरे काम को आपको पूरा करना होगा वैसे अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें तो दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से भी आपका समय आपका शाथ नहीं देगा दोस्तों आज के दिन अगर अपने दामपत्ते जीबन में आप कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने जीबन साथी से आपको वर्ता लाब करना होगा और अपने जीवन साथी से बात करने के बाद ही आप कोई पडिवर्तन करें दोस्तों आज से पहले अगर आपके घर पडिवार में किसी व्यक्ती के साथ आपका संबंध खराब हो गया था कमजोर हो गया था तो आज के दिन अपने शंबंध को आपको मजबूत करना होगा क्योंकि आज के दिन इस काम को करने में आपका शमय आपका साथ अब इससे देगा दोस्तों आज से पहले अगर आपका पैसा कहीं रुक गया था कहीं फस गया था तो आज के दिन अपने रुके हुए धन को आप प्राप्त करने का प्रयास करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोट के भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक के बारे में दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आप बहते जल में स्री फल यनी की नारियल प्रवाहित कर दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा आज आपके लिए भाग्य साली अंक है आठ यनी की एट आज आपके लिए भाग्य साली रंग है हरा और फिरोजी तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें धन्यवाद जैसी आराम राधे राधे कर दें आराम राधे